पूरा उप्योग करना होगा और ये हैं वो खिलाडी जो दोनों टीमों के लिए आज के मैच में खेलेंगे अक्राम अक्बल लेबास है ये विश्व क्रिकेट में उठा के खेल दिया है गैप में गई और ये बैतरीन चौका पहली गेंग की तैयारी करते हुए इस आक्रामक फील्ड के साथ तो बहुत ही सूजबूज और नियंतरन के साथ गेंबाजी करनी होगी यहां इसलिए अब पॉइंट पे फील्डर मौजूद फील्डर है फीजियो को बुलाने की आवशक्ता हो सकती है गेंदबाज अपने पसंदीदा छोर से गेंदबाज ही कर रहे हैं इस आकरामक फील्ड के साथ तो बहुत ही सूजबूज और नियंतरन के साथ गेंदबाजी करनी होगी यहां गेंद की लाइन लेंग्ध को समझ के खेलना होगा यहां खनक करने में नाकाम पूर तरह मिस किया काफी हताश होएंगे अपने आप से सीधा स्लोट में थी गेंद बहुत ही बढ़िया धंसे खेला सिंगल के लिए बहुत ही कॉंफिडेंट अपील यहां बॉलर की और अमपायर नॉट आउट देते हुए ओ बहुत ही भैतरीन कप्तानी यहां इसे कहते हैं होमवक करके आना बले बास को देखते हुए कवर्स पे फिल्डर लगा दिया है हवा में खेल दिया था ठीक तरह और यह शॉट बस एक रन ही निकाल पाए और यहां बहुत ही भैतरीन कप्तानी यहां इसे कहते हैं होमवक करके आना बले बास को देखते हुए कवर्स पे फिल्डर लगा दिया है दोरन का कॉल बहुत ही बड़ी अताल मेल दोनों बल्ले वाजों की बीच में अच्छी रनी मिट्वीन दे विकेड़्स बहुत ही आसान सा कैज और बॉल हवा से बाते करती हुई सीधा बाउंडरी लाइन के पार छे रन तेहें अगली गेंट कहां मारेंगे ये देखो बल्ले बास का रौदर रूप उसे मालू है की गेंट का क्या हश्र करना है इजियो को बुलाने की आवशक्ता हो सकती है बैट्समन घायल इस बार बहुत जूदा रन रेट को देखते हुए बल्ले पास अपने रूप बदल रहें तुफानी चक्का इनके तो बल्ले से सिफ चौके और छक्के ही जा रहे हैं चलिए देखते हैं अगली गेंट कहां मारेंगे यहां तो नाक के नीचे से एक रंच चुरा लिया बॉस बल्ले बास हमेशा रंच चुराने के लिए तयार रहते हैं नजाकत से खेल दिया है सिंगल के लिए यह बहुत ही कठिन फील्ड है गेंबाजी करने के लिए गेंबास को अपनी लाइन और लेंथ बड़ी सटीक रखनी होगी हवा में खेल दिया था ठीक तरह टाइम नहीं कर पाये थे यहां और यह आउट जाएगा ँड़ा